नमस्कार किसान भाइयों, एक बार फिर से स्वागत है आपका खेती की जानकारी यूट्यूब चैनल पर। तो आज के इस वीडियो में मैंने सोचा क्योंकि ना अपनी खुद की फसल के बारे में आपको कुछ बता दूँ। तो किसान भाइयों, ये जो लहसुन की फसल आपको दिखाई दे रही है, ये मेरी लहसुन सत्तर दिन की अवस्था वाली लहसुन है। अब देख सकते हैं आप इसको, ये सत्तर दिन की अवस्था वाली लहसुन है मेरी। और इसका बताने का मेरा एक उद्देश्य ये है किसान भाइयों कि मैंने जो भी ये लहसुन आपको दिखाई दे रहा है, इसमें किसी प्रकार का स्प्रे नहीं किया है। और मैं आपको सब कुछ बताऊंगा कि मैंने इसमें क्या किया है, क्या नहीं किया है। तो आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और आपको पसंद आए तो आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो किसान भाइयों, इस वीडियो में मैं आपको पहले तो ये बता दूं किसान भाइयों, मैं आपको कि इसकी बुआई हमने छः नवंबर के दिन की थी। वैसे तो छः नवंबर भी मेरे हिसाब से माना जाए तो लेट है, क्योंकि लहसुन की बुआई क्या है अक्टूबर की पंद्रह तारीख को होनी चाहिए। उसका कारण क्या है वो भी मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। अगर हम पंद्रह अक्टूबर के दिन बुआई लहसुन कर करते हैं तो वो क्या है कि जनवरी के लास्ट सप्ताह में वो पूरी तरह से परिपक्व हो जाती है और फरवरी के माह में उसकी खुदाई हो जाती है। तो उसका कारण क्या है कि उस माह में थोड़ा क्या है, फरवरी का जो माह आता है उस समय क्या है थोड़ा वातावरण गर्म हो जाता है तो थ्रिप्स के अटैक ज़्यादा हो जाते हैं। तो हम इसलिए मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि उस समय पे हम जब बुआई करते हैं ना तो हमें थ्रिप्स का अटैक ही नहीं होता हमारी फसलों में, और वो बगैर स्प्रे से ही हमारी लहसुन पूरी तरह से पककर तैयार हो जाती है। तो उससे क्या हमारे दो फायदे, हमारा खर्च भी बचेगा, लागत मूल्य में भी वृद्धि नहीं होगी और हमारी फसलों में क्या है सही जलवायु उसको मिलेगी तो पूरी तरह से परिपक्व तैयार होकर आएगी। तो मैं ये क्या है कि हम थोड़ा सा नहीं कर पाए क्योंकि इस बार क्या है थोड़ी बारिश ज़्यादा हुई तो हमारे खेत उसी उस समय तैयार नहीं हो पाए पंद्रह अक्टूबर के, तो हमें थोड़ा सा लेट होना पड़ा। पर ये बारिश की वजह से होना पड़ रहा है, लेकिन हम हर साल क्या है कि इसी वक्त पे मैं बुआई कर देता हूँ लहसुन की। पहले तो मैं आपको ये बता दूँ किसान भाइयों कि मेरी मुख्य फसलें हैं लहसुन, प्याज और आलू और एक गेहूँ। ये मेरी मुख्य फसलें पर मैं सबसे ज़्यादा फसलें करता हूँ आलू, प्याज और लहसुन की, और उन्हीं फसलों के अनुभव की जानकारी मैं आपको अपने वीडियो में देता हूँ। अब मैं आपको बता दे, देना चाहता हूँ कि मैंने अपनी फसलों में क्या किया है। देखिए किसान भाई, सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ, मैंने अपने एक वीडियो में भी बताई थी ये बात कि हमें क्या है कि लहसुन की जो बुआई करते हैं ना, ये प्लांटर से हुई है इस लहसुन की बुआई। पर जब हम बुआई करते हैं ना तो उस समय ध्यान रखना है कि हमें ज़्यादा गहरा लहसुन नहीं बोना है। अगर आपने लहसुन ज़्यादा गहरा या अधिक गहराई में डाल दिया तो वो क्या है ग्रोथ नहीं करेगा लहसुन। आप देख लेना कभी भी, फिर आपको क्या है कि खर्च बढ़ाने पड़ेंगे, प्लांट रेगुलेटर लाओ, प्लांट ग्रोथ वाला टॉनिक लाओ, तो उससे क्या है ये तो खर्च बढ़ाने वाली बात है, पर हमें कारण पर पहुंचना है कि वो किस कारण से हमारे फसलों ग्रोथ नहीं करते। तो मैंने बता दिया आपको कि ज़्यादा गहराई में लहसुन नहीं बोना है हमने हमें, और ये ना प्लांटर से बुआई की हुई लहसुन है ये मेरी, आप देख सकते हैं। तो मैं चाहता हूँ कि ज़्यादा हमें लागत मूल्य में वृद्धि नहीं हो और हमारी फसलें हो जाए तो वो सबसे बड़ा ऑप्शन होता है किसान भाइयों। वैसे क्या है दवाइयों के खर्च बहुत अधिक हो जाते हैं आजकल ऐसे खेतियों में हमें, तो लागत मूल्य हमें नहीं बढ़े। ये क्या है हमारी गतिविधियों पर निर्भर करता है। देखिए ये मैं अपने तरीके के बारे में बता रहा हूँ किसान भाइयों अपने कि मैं किस प्रकार से खेती करता हूँ। ये जो लहसुन है मेरी, ये अमलेटा लहसुन है।
अब इसका थोड़ा सा आपको मैं कुछ जानकारी देना चाहूँगा इस फसल के। तो मैंने इसमें ज़्यादा कुछ किया नहीं है। इस बार मैंने जो खाद खाद और इनका जो बीजों का प्रबंधन किया वो उसके बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ किसान भाई आपको। देखिए, मैंने इसमें शुरुआत में जो अवस्था में जो दिया था, मैंने दिया था डी ए पी अट्ठारह छियालीस जीरो के जो उसमें आते हैं एन पी के, वो वाला दिया था। तो शुरुआत में मैंने एक बीघा का डोज बता देता हूँ मैं आपको। एक बोरी दिया था उसको पचास किलो का और उसके साथ में मैंने प्रयोग किया है पंद्रह किलो पोटास का। जी हाँ किसान भाइयों, पोटास का बहुत महत्व होता है, आप इस चीज़ को थोड़ा सा गौर से ध्यान दीजिएगा। तो ये मैंने क्या है कि जब हमने बुआई की थी ना, उसी अवस्था में मैंने इसको डाल दिया था मैंने। तो उसके बाद में फिर मैंने एक और इस खाद का प्रयोग किया है, वो मैंने किया है इसमें बीस किलो यूरिया और पच्चीस किलो एन पी के, जो बारह बत्तीस सोलह का जो फार्मूलेशन है वो वाला, वो पच्चीस किलो बीघा के हिसाब से किया है मैंने अपनी फसलों में। तो वो कब किया है मैंने, जब निंदाई गुड़ाई कराई थी ना मैंने, एक बार गुड़ा निंदवाई करवा दी है इसकी मैंने खरपतवार नियंत्रण के लिए, तो उस समय मैं किया था मैंने। तो देखिए किसान भाई, ये थोड़ी सी महत्वपूर्ण बात है, जब भी हम खाद देते हैं ना तो उसको क्या है, हमें मिलाना पड़ता है मिट्टी में जब वो लगता है, और चालीस दिन के पहले पहले खाद का आप खाद का प्रयोग कर लीजिए, उसके बाद में नहीं लगेगा, क्योंकि इसकी जो जड़ें ना वो गहरी चली जाती है फसलों की, तो वो लग नहीं पाता है, वो आपका खातर क्या है पूरी तरह से नहीं लगता, उसको कुछ प्रतिशत ही हमारी फसलों को मिलता है। तो आप चालीस दिन के पहले अपनी खादों का जो भी प्रयोग करना चाहते हैं कर सकते हैं। उसके अलावा मैंने कुछ भी नहीं दिया है किसान भाई अपनी फसलों में, ना ही किसी प्रकार का स्प्रे किया है। पर अब मुझे लगता है कि कुछ चीज़ों का करना पड़ेगा। आप देखिए इसमें थोड़ा सा आपके मन में एक बात आ भी रही होगी कि इसमें कुछ पीलापन दिखाई दे रहा है आपको, ये दिखा है। अब देखो आज क्या है, इसमें बारिश भी हो चुकी है, आप देख सकते हैं मिट्टी पूरी तरह से गीली है, पानी पानी की बूंदें भी आपको दिखाई दे रही है इसमें। तो ये क्या है, मिट्टी पूरी तरह से गीली है, इसमें पानी का स्प्रे, ये पानी भी गिर गया है। अब इसमें क्या है, ये हो रहा है, ये क्या हो रहा है, मौसम की वजह से हो रहा है। हो क्या रहा है इसमें क्या है, प्रकाश नहीं निकला है। आप पूरे देखिए देखिए मौसम थोड़ा सा ख़राब दिख रहा है आपको, प्रकाश नहीं निकला है तो उसके कारण क्या है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया पौधों में बंद हो गई, तीन दिन हो गए ठीक से प्रकाश निकला नहीं है, तो उसके कारण सूर्य की रोशनी पौधों को नहीं मिल रही है। तो किसान भाइयों देखिए इसके बारे में भी बताता हूँ थोड़ा सा आपको। अब क्या है देखिए, जो भी हमारे भोजन बनाते हैं पौधे, वो फ्लोएम की क्रिया से, वो प्रकाश संश्लेषण से बनाते हैं। तो प्रकाश संश्लेषण एक माध्यम है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में क्या है, चार मुख्य तत्व होते हैं। एक तो प्रकाश होता है, एक जल होता है, कार्बन डाइऑक्साइड होता है और एक क्लोरोफिल होता है। चार माध्यमों से भोजन बनाते हैं पौधे। तो कार्बन डाइऑक्साइड ये हमसे ग्रहण करते हैं, जल हम अपने पौधों को जो नीचे से देते हैं भूमि से, वहाँ से ग्रहण करते हैं ये। और कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो हम जब छोड़ते हैं ना तो ये ग्रहण करते हैं, और ये ऑक्सीजन जो छोड़ते हैं पौधे वो हम ग्रहण करते हैं। क्लोरोफिल, देखो ये बहुत महत्वपूर्ण बात है। क्लोरोफिल देखो, ये क्लोरोफिल है पौधे के अंदर जो हरापन होता है ना, क्लोरोफिल की वजह से होता है। अगर ये क्लोरोफिल अगर थिप्स खा गई है तो फिर हमारे पौधे, हम जानते हैं ना थिप्स खाने की वजह से कंद छोटे हो जाते हैं, उसका कारण यही है। वो क्या है, क्लोरोफिल खा गई तो फिर एक क्या है, एक जो उसमें प्रमुख तत्व है भोजन बनाने का वो तो गायब ही हो गया, तो फिर बनाएगी कैसे भोजन ये? तो फिर वही होता है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया से भोजन बनाने तो चार मुख्य तत्व यही होते हैं। एक तो क्लोरोफिल होता है, एक जल होता है, एक कार्बन डाइऑक्साइड होता है और एक प्रकाश खुद होता है। उसकी वजह से प्रकाश संश्लेषण की क्रिया हमारे पौधों में चलती है, सभी पौधों में।
तो ये जो लहसुन में पीलापन आ रहा है ना, उसका एक कारण है। और ये मैंने पूरा डिटेल बताया, हमें ज़्यादा कम पानी वजह से ये पूरा लहसुन में पीलापन क्यों आता है, उसका वीडियो भी मैंने अलग से बताया, उसमें सारी प्रक्रिया बताई कि पाँच सात तरह के जो मुख्य कारण होते हैं उसकी वजह से पीलापन आता है। अब देखिए किसान भाइयों, मैंने इसमें किसी प्रकार का स्प्रे नहीं किया है, तो मैंने अपनी फसलों में जो है क्या है कि अपनी लागत मूल्य का जो खर्च है वो अपनी फसलों का बचाया है। अगर अब इसमें क्या है, अब ज़रूरत पड़ेगी तो मैं डालूँगा इसमें। हमें वही करना है किसान भाइयों जो हमारे फसलें हमसे चाहती है। हम डॉक्टर के पास में भी जाते हैं ना, तो क्या होता है वो हमारी पूरी जांच पड़ताल करता है, उसके बाद में ट्रीटमेंट करता है। तो हमारे बहुत सारे किसान भाई यही गलती करते थे। होता क्या है कि वो हम जानते ही नहीं है कि हमारी फसलों में कौन सी बीमारी लगी है और उसके लिए क्या ट्रीटमेंट है। वो अनाप शनाप दवाई का स्प्रे कर देते हैं और लागत मूल्य बढ़ा लेते हैं और हमारी फसलों को कोई फ़ायदा नहीं होता और उल्टा नुकसान हो जाता है। तो हमें वो नहीं करना किसान भाइयों। अब देखिए इसमें ये हो रहा है ना, ये मौसम की वजह से हो रहा है। अब इसमें क्या होता है, अस्सी डिग्री से सत्तर डिग्री से अस्सी डिग्री टेम्परेचर पर एक फ़ारेनहाइट पर जब ये चला जाता है तापक्रम हमारा, तो एक होता है क्या इसमें फुसेरियम ऑक्सीस्पोरम नाम की एक फंगस है, वो एक्टिव हो जाती है ज़मीन में, उसकी वजह से भी पीलापन आता है। तो ये तो कुछ मौसम की वजह से हो रहा है, पर हमें मैंने वो वीडियो बताया, उसमें आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी क्या है क्या नहीं है। अब देखिए मैं यही चाहता हूँ कि ये लहसुन हमारी बगैर दवाई से ही ठीक से आ जाए, परिपक्व अवस्था आ जाए, तो हमें खर्च भी नहीं करना पड़े और हमारी फसलें ठीक से रहें। इसलिए मैं पंद्रह अक्टूबर की बुआई की बोलता हूँ। होता क्या है, हमारा अभी फरवरी का महीना आएगा तो थिप्स बढ़ जाएंगे, तो ये क्लोरोफिल खाएंगे तो एक तत्व गायब हो जाएगा, तो दिक्कत आएगी फसलों को। इसी वजह से थोड़ा सा हमें ध्यान रखना है कि हमें पंद्रह अक्टूबर के आसपास बुआई करनी है, तो हमें क्या है सही परिपक्व जो सीजन रहता है ना फसलों का, उसमें ये पूरी तरह से पककर पूरी तरह से तैयार हो जाए। अब देखिए किसान भाइयों, दो महीने तक अगर हमारी फसलों को सत्तर दिन हो गए, इसको सत्तर दिन तक अगर हमारी फसलों को अगर हमने स्प्रे नहीं किया और बचा लिया अपने स्प्रे से, तो हम बाद में क्या है कि एक दो स्प्रे करके भी हमारी फसलों को ला सकते हैं। तो वो तो हम ठीक है, उसमें कोई ज़्यादा लागत मूल्य नहीं होगा, दो स्प्रे करना। मैं चाहूँगा कि आप आखिरी में अपनी फसलों का ध्यान रखिए। होता क्या है कि शुरुआती अवस्था में बीमारी नहीं लगती, जब इसकी परिपक्व अवस्थाएँ आती है ना, उस टाइम में थोड़ा सा कंट्रोल हमें ध्यान में रखना है। वही सबसे बड़ा कारण होता है फसलों में उत्पादन लाने का। उस समय हमें जल वल जो भी समस्या है वो उनसे निपटना है, हमारी फसलों को सुरक्षित हमें उत्पादन लेना है। किसान भाई यही कहूँगा कि जब भी स्प्रे स्प्रे के बारे में आप सोचें तो उससे पहले उन कारणों को जानना सीखिए कि हमें क्यों करना पड़ रहा है। तो सबसे महत्वपूर्ण बात यही होती है कि हमें हमारी जो खेती करने के तरीके हैं इन पर भी ध्यान देना चाहिए। हम लोगों के कहने पर भी अनाप शनाप दवाई का स्प्रे कर दे तो उससे क्या नहीं होता है। हमें अपने कुछ जो दैनिक गतिविधियाँ हैं उनमें भी ध्यान रखना चाहिए। तो किसान भाई उम्मीद करता हूँ मेरी जो ये जानकारी आपको पसंद आई होगी, और अगर आपको पसंद आई तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। और अगर इसी प्रकार की कुछ महत्वपूर्ण जानकारी आप आगे भी चाहते हैं किसान भाइयों, तो आप नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और घंटे का बेल आइकन भी दबा दीजिए आप, ताकि जो भी मैं वीडियो डालूँ नोटिफिकेशन के रूप में आपको मिल जाए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में इसी प्रकार की कुछ महत्वपूर्ण और अनुभवी जानकारी के साथ में। धन्यवाद। जय जवान जय किसान।